नमस्कार मैं हूँ मैं यूरी स्रवास सब आप देख रहे हैं प्राइम टीवी आज चैत्र नवरात्री की महाश्टमी है महाश्टमी के दिन मातारानी के आठवे स्वरूप मा महागौरी की पूजा की जाती है महाश्टमी पर माभगवती की पूजा से सारे कश्ट दूर हो जाते हैं इसलिए शक्ती पर्व के आखरी दिन यानी सब्तमी अश्टमी और नौमी पर इस तरह से कठिन तब और पूजा की जाती है ऐसा करने से पूरे नवरात्र की पूजा का विशेस फल मिलता है वहें इस खास पर्व को लेकर सभी भक्तों में भारी उत्साह देखने को मिल रहा है सभी भक्त माता के मंदिरों में पूज अर्चना करने के लिए पहुच गए हैं जिसके चलते मंदिरों में काफी भीड भी देखने को मिल रही है ये तस्वीरों में आप साफ तोर पर देख सकते हैं माता की दर्सन पूजन के लिए मंदिरों में काफी भीड लगी हुई है सुबह से ही भक्त माता के पूजा अरजना करने के लिए पहुचे हैं लंबी-लंबी कतारों में खड़े हुएं बता दे कि नवरात्र के नौ दिन बेहद ही खास माने जाते हैं और ये नौ दिन माता की विशेष पूजा अरजना करने से विशेष आसिरवात भी प्राप्त होता है तस्विरों में आप देख सकते हैं माता की दर्सन के लिए भक्तों की काफी भीड लगी हुई है और कानपूर से हमारे समवादाता उपेंद्र अस्थाना हम से जुड़ेंगे उपेंद्र आज चैत्र नवरात्री के महा अश्टमी का दिन है आप मंदिर में मौजूद हैं क्या कुछ आज खास देखने को मिल रहा है कुल तरीके सहां कर दो है कंचा और युद की कमीол अविभाए Infinite मैं क्योद्न जोआबनावाएTE मैं लिए रह जाता है उपेंद्र, जिस तरह से वक्तों की कासे भीर देखने के अपने पीछों को मिल रही है, कैसे विवस्ता मंदिर पर्चन में देखने को मिल रही है? उपेंद्र एक बार पूरी तस्पिर मेर दर्शकों को दिखाने की कोशिश करें उपेंद्र आपके पीछे श्रद्धालु नजर आ रही है, आप उसे बातचीत करने की कोशिश करें, उनके क्या कुछ मानता है? बुकलम भॉना थी हैं यह संदें गई और अजो फिकर आपक्या क्प्राइश तरीब कर जो एक वर्पिश्थ रिविए परगता समय करें हुए मंदिक ले करें जरू तरा में करें हैं गई तर्था करका कि यह तुर्ण दर्दा करें दि कांद मर्द को जांगें पुनी बग्षाटी दो इन सब्सक्राइब एक भी किनारा है। टिया नंग हो इसनी तो जोड़ा कि वचे बीच्चे लो आपने नहीं हो, शच्चुली वजीम है, इस बड़ा देष्मात्र माशूरा गजी माना सब्सक्राइब टिया कर दा हों। आप दो पर जाना है और आज विशार जाना है पतारी नवरात्री के पावन दिन अभी चल रहे हैं और मानता है कि मादुर्गा इन दिनों पृत्वी पर विचरण करती हैं इसलिए लोग अपने अपने तरीके से मादुर्गा को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं नवरात्री में आठवे दिन महागोरी शक्ती की पूजा की जाती है वही अगर इनके स्वरूप की बात करे तो इनका रूप पूर्ता गोर्वर्ण है इनकी उपमा श्रंक चंद्र और कुंद के फूल से दी गई है अश्टवर्सा भवेद गोरी यानि इनकी आयू आट साल की मानी गई है साथ ही जिन लोगों के लिए सब्त पूजती है वे लोग इस दिन कन्या पूजन करते हैं अश्टमी तिथी के दिन भगवती को नारेल का भोग लगाना चाहिए फिर नारेल ब्रामहर को दे देना चाहिए बता दें कि आज महागोरी की पूजा की जाती है और च सब्सक्राइब दिखाने की कोशिश करें अंख्या में भक्त माता की पूजा अर्चना करने के लिए पहुचे हैं देवी मा का आठपा स्वरूप महागोरी कहलाता है जिन्हें सौंदर की देवी भी कहा जाता है महागोरी रूप से देवी करुणा मई इसने मई श्रांत और कोमल दिखती हैं देवताओं और इसियों नहीं उनकी प्रातना करते हुए कहा सर्व मंगल मांगले श्रिवे सर्वधे साधिके श्रन्ने त्रिम्ब के गौरी नाराइडी बतादें कि आज का दिन बेहधी खास माना जाता है और आज महागोरी की देवी पारवती के रूप में भगवान सिर्फ को पती के रूप में पाने के लिए कठोड तपस्या की थी बता दें कि आज नवरात्र का आठवा दिन है जो की बेहदी खास माना जाता है लगातार हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं जहां भक्तों की काफी भीड भी देखने को मिल रही है और एक बार फिर से हमारे समवादाता उपेंद्र हम से जुड़ चुके हैं उपेंद्र आचेत्र नवरात्री की महा अस्टमी है आप मंदरी में मौजूद हैं आपकी पीछे तमाम स्रद्धालू नजर आ रहे हैं बातचीत करने की कोशिश करें कि योगी द्वारा पहल की गई थी सभी मंदिरों में शबसती पाठ दुर्गा पाठ कराने की उसकी क्या कुछ विवस्था देखने को मिल रही है इस मंदिर में उपेंदर देखा जाए कहीं कोरोना का खत्रा भी देखने को मिल रहा है और आज महां आश्टमी है भारी संख्या मिस्रद्धालू पहुच रहे हैं लोग कितने जागरुक नज़र आ रहे हैं क्या कोई प्रोटोकॉल जारी किया गया है या लोग मास्क लगाए हुए नज़र आ रहे हैं पर किसी वक्त लोग को माता रानी के लाइब दर्सन करवा रहे थे बता दें कि आज नवरात्री के चुछ प्रोटोकॉल जारी के लाइव दर्सन करवा रहे थें चैत्र नवरात्र की आज महा अश्टमी है और आज का दिन बेहद ही खास माना जाता है उपेंद्र बहुत-बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुनने के लिए ये दो तस्वीरे आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर पहली तस्वीर कानपूर से है जहां माता को भव तरीके से सजाया गया है भक्त माता की पूजा अर्चना करने के लिए भारी संख्या में पहुचे हुए हैं और दूसरी तस्वीर मध्यप्रदेश की सतना से है जहां मा सारदा देवी की ये मंदिर है जो बेहद ही खास मानी जाती है और नौ दिन नवरात्र के बेहद ही खास माने जाते हैं भक्त नौ दिन माता की पूजा आर्चना कर विशेस आसिरवात प्राप्त करते हैं बता देएं कि चैत्र नवरात्री अंतिम पढाओं में पहुच चुके हैं और आज मादुर्गा की आठवी शक्ति महागौरी की पूजा की जाएगी नवरात्री की आठवे दिन और प्रियाग्रास से हमारे समवादाता आशिस भठ हम से जुड़ चुके हैं आशिस आच चैत्र नवरात्री की महा अश्टमी है आज का दिन बेहाद ही खास माना जाता है क्या कुछ खास तस्वीरे देखने को मिल रही है आज नवरात्री की महा अश्टमी का पर्व है और आज देख सकते हैं कि इसमें प्रियाग्राज के मा ललिता देवी जो 51 पिटों में से एक कहा जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरीके से आज के दिन ये भी कन्या पूजन और नौमी के दिन कन्या पूजन का विदी जिजान से किया जाता है तो इससे में देख सकते हैं कि यहाँ पर मंदिर में प्रैंगल में बहुत सी कंजिकाय बैठी हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ पर लोग माताओं की कन्याओं की पूजा कर रही हैं, यहाँ पर देख सकते हैं उनकी भोग लगा रहे हैं, देख सकते हैं, जलेबी से इन होती है उनको कन्या पूजन का किया जाता है और इनक अगर हम पूजन करते हैं तो इसका विसेज फल की प्राप्ती होती है आप देच Scope है तो और ऑगर कन्य पूजन का इसे फह मना गया जो यहां पर जाता है विसेज फल पूजा चार्तरी करन्याओं को अगर हल्वा चने के भोग लगाता है तो उसका उन उनको विसेज मा का अशीरवाद प्राप्त होता है जी मैयूरी आशीज तमाम श्रद्धालू नजर आ रहे हैं मंदिर में आप उनसे बाद्चीत करने की कोशिश करें उनकी क्या कुछ मानता है जी यहां पर कुछ लोग यह सफ्द्धालू है जो मा का भог तैयार कर रहे हैं मिन्से वाग कि आज तरुके से आज आग यहां पर यहां पर यह भोग तैयारी कर दरी हैं और क्यों कर रहे सो इसका शुण लगर है जोड़ी बोग लाएं कि पर्शानिया है कि हल्वा चना लेका है यहां पर अगर कोई भी सकती पीट में हवान यग्य करता है तो उसका भी विसहल पल की प्राप्ति होती है को परिके माताय हैं रहे हैं तो यह पर सकती पीट है इसे तो यहां पर पर बताया जाता है कि मांकी अंगुली कि नहीं थी यहां पर लालता भी है और यहां प्रियाक राज का जिए और ही यह हो개 अधिके आपक द्थ़ीर दिखाएं का फर्मानो कामिना यस श्यूर्ट क्हांता है। इसके जरूर मानो कामनाय है पूरी होती है, जिस तरके से Little पर सद्धालू तूजा कर रहे हैं और यहां पर कंचोटी कंची का यह देख सकते हैं किस तरह के से यहां पर देखे यह चोटी कंची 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 कंच तो उनको भोग लगाने जाता है और उनसे प्राटना की आती है कि हमारे शुक घर में सुक सांती सम्रदी नहीं रहे हैं जैसा कि आम तस्वीरों में देख रहे हैं भारी संख्या मिस्रदालू पहुच रहे हैं वेवस्ता कैसी देखने को मिल रही है तो यहां पर सरकार के करें तो पूरे मंद्री में जो भी प्रमुक मंद्री हैं प्रदेश नहीं होता है तो उसको देखते भाए कि कि विस्एस तार पर ध्यान रखा गया है कि जो भी भक्त आए मा का अच्छे सा पूजन अर्चन करें और उसके बाद शुरक्षित अपने घर को प्रस्तान करें अश्यस आप मंदिर में मौजूद हैं छोटी-छोटी कन्या खिलाई जा रही हैं बहुत ही खुबसूरत द्रिश्यक बर पूरी तस्विर दिखाने की कोशिश करें हमारे बगल में ही देख सकते हैं किस तरीके से यहां माताएं बैने हैं जो कन्या पूजन कर रही हैं यहां पर देखे यह चोटी-चोटी कन्या यहां पे इनको देखे कोई दही का कोई जलेबी का कोई फल से तो मा का अलग-अलग तरीके से अपनी अपनी शद्धा के अनुसा कि इस तरीके से करने कर रहे हो आप शेम मां जो क्या आप तो यहां पर आने का कितना फ़ल मिलता है किस आपे लोग भी मार्टी पूजा करें कि हमारी घर की दुख दरिद्र जो भी हो वो धूर करें तो यहां देख सकते हैं तुमाम करने आया है देख सकते मंदिर कपाट के अंदर जा रही है यहां तमाम करने आज पूरा प्राइंगार आपको चोटी-चोटी कंजिकाओं से भरा पड़ा है और लोग आकर यहां पे पूजा अर्चन कर रहे हैं जी आशीज और भी श्रद्धालू नजर आ रहे हैं मुझसे बातशीत करने की कोशिश करें और थिंख सबकआ यहां खाइँ प्रूजांगा कि अजबाना है को यहां टूर आख मानका उब चाना की यह सब्सक्राइन हाँ मां सब कुछ जानती है, मां सब कुछ कहने की जुरूत नहीं है, मां सब कोई जो भी इक्षा होती वो पूरी करती है, और ऐसा भी मना जाता है कि नौरात्री के दिन में मां का नौ दिन महिसा सुर्थ से भी युद्ध हुआ था, और आज के दिन चंड़ून के साथ युद्ध आज के दिन पूर्णा माता का भी दिन माना जाता है और आज के दिन जो भी उनकी भी पूजा करता है तो जो पूल में बाधाएं होती हो वह भी दूर होती है कैसी देखने को मिल रही है इस मंदिर में जो नौरात्री के दिन में और राम नौमी के दिन में राम कथा सभी जगा किया जाए और जो भी प्रमुक मंद्रे वहाँ पे सामने आपको द्रश दिखाएंगे यहां पे सामने देखनी लिखा भी है यहां पे साफ साफ इस सत चंडी महायग तो कहीं न कहीं उसका जरूर हर जगा सुबह साम यहां सब चंडी पाट सब सती पाट यह सभी सुबह साम नित हो रहे हैं नौरात्री के दिन में फास तोर पे और आपको बता दे कि और प्रमु प्रेशन करने के लिए भक्त भारी संख्या में पहुचे हुए हैं सुभा से ही मंदिरों में भक्तों की कतार लगी हुई है जैसा कि आपने तस्वीरों में देखा चोटी-चोटी कन्या भी खिलाई जा रही है मंदिर का बेहदी खुबसूरा दृष देखने को मिल रहा है फिलाल रुखते हैं छोटे से ब्रेक के लिए बने रहे हैं प्राइम टीवी के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार